हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा चैप्टर है लाख की चूड़ियाँ। इसमें बहुविकल्पीय प्रश्न कर रहे हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस MCQs होते हैं। तो पहला प्रश्न है, लाख की चूड़ियाँ कौन बनाता था? पहला ऑप्शन है लेखक का मामा, दूसरा ऑप्शन है लेखक, तीसरा ऑप्शन है बदलू या चौथा ऑप्शन है डब्लू। तो यहाँ पर कहानी के अनुसार बदलू जो है लाख की चूड़ियाँ बनाता था जब लेखक अपने गांव में जाता है तब। सेकंड हमारा प्रश्न आता है कि बदलू कैसी चूड़ियाँ बनाता था? तो कांच की बनाता था, सोने की, लाख की या चांदी की? तो बदलू लाख की चूड़ियाँ बनाता था। प्रश्न आ जाता है कि बदलू कौन था? ऑप्शन ए है लोहार, ऑप्शन बी है सुनार, ऑप्शन सी मनिहार या ऑप्शन डी बढ़ई। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है मनिहार। मनिहार किसे कहा जाता है? चूड़ियाँ बनाने वाले व्यक्ति को मनिहार कहा जाता है। जो व्यक्ति चूड़ियों का निर्माण करता है, चूड़ी बनाता है, उसे मनिहार कहा जाता है। बदलू यहाँ पर लाख की चूड़ियाँ बनाया करता था। प्रश्न है कि लेखक अधिकतर बदलू से कब मिलता था? ऑप्शन ए है रात में, ऑप्शन बी है सवेरे, ऑप्शन सी है दोपहर में, ऑप्शन डी है शाम में। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है दोपहर में। सभी को सभी जवाब आ रहे होंगे आशा करती हूँ। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, बदलू प्रतिदिन कितनी चूड़ियाँ बना लिया करता था? तो ऑप्शन ए है तीन चार जोड़े, ऑप्शन बी है चार पाँच जोड़े, ऑप्शन सी है चार छः जोड़े या ऑप्शन डी है छः सात जोड़े। आपको जिनको सही जवाब आते हैं साथ में कमेंट सेक्शन में बताते जाइए। तो हमारा सही जवाब आ रहा है यहाँ पर चार छः जोड़े दिन में वो बना लिया करता था। बेलन पर चढ़ी चूड़ियाँ बदलू को कैसी लगती थी? तो ऑप्शन ए है नई जैसी, बी है नारी की कलाइयों जैसी, सी है बहुत सुंदर और डी ऑप्शन है नववधू की कलाई पर सजी हुई जैसी। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा सही जवाब है, उसे नववधू की कलाई पर सजी हुई जैसी दिखाई देती थी चूड़ियाँ। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है, पिता की बदली होने का लेखक पर क्या प्रभाव पड़ा? ऑप्शन ए है वह उदास हो गया, ऑप्शन बी है वह मामा के घर ना जा सका, ऑप्शन सी है उसे नए पत्र मिले, ऑप्शन डी है मामा का घर नज़दीक हो गया। तो ऑप्शन बी पर लॉक किया जाए, वह मामा के घर ना जा सका। यह उसके पिताजी की बदली होने का उस पर प्रभाव आया कि वह अपने मामा के घर पे नहीं जा सका। तो हमारा नेक्स्ट प्रश्न आ रहा है स्क्रीन पर। प्रश्न है, रज्जू कौन थी?
ऑप्शन है लेखक के मामा की लड़की, ऑप्शन बी है लेखक के पड़ोसी की लड़की, ऑप्शन सी है बदलू की लड़की। तो ऑप्शन डी यहाँ पर है बदलू की भतीजी और सही जवाब भी यही है, बदलू की भतीजी। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है कि लेखक बदलू को बदलू काका क्यों कहता था? ऑप्शन है क्योंकि वह लेखक के गांव का था, ऑप्शन बी है क्योंकि गांव के सभी बच्चे उसे बदलू काका ही कहते थे, ऑप्शन सी है क्योंकि वह इसी नाम से खुश होता था, ऑप्शन डी है क्योंकि वह लेखक का चाचा था। तो ऑप्शन सी या सॉरी बी यहाँ पर सही जवाब है क्योंकि गांव के सभी बच्चे उसे बदलू कहते थे, इसलिए वो भी बदलू काका ही कह दिया करता था। इसी तरह से जब हम भी अपनी नानी जी के घर जाते तो मोस्टली जो बच्चे बोलते हैं उन्हीं की नकल में बोल दिया करते हैं और इसी तरीके से वह भी उन्हें काका कह दिया करता था, जबकि वो मामा के गांव जाया करता था तो मामा कहना चाहिए था, लेकिन बदलू काका ही कहा करता था लेखक। और इसी तरह के प्रश्नों के लिए आप चैनल को देखते रहिए। Thank you for watching.